Hey what's up guys, कैसे हो आप सभी लोग। Welcome back to my channel. So guys, स्वागत है आपका हमारी एक और नई अमेजिंग वीडियो में। तो गाइस, आज के इस वाली वीडियो में मैं आपको फिर से minecraft की 1.19 एंड 1.20 की टॉप 3 सीड्स देने वाला हूँ। एंड गाइस, ये सीड्स आपकी सर्वाइवल के लिए काफ़ी ज़्यादा बेस्ट होने वाली हैं। मैंने पहले भी अपने चैनल पर काफ़ी ज़्यादा सीड्स की वीडियोस डाल रखे हैं। अगर आप चाहते हैं और सीड्स को ट्राई करना तो आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। गाइस, सारी अमेजिंग अमेजिंग सीड्स हैं। एंड गाइस, अगर आप चाहते हैं मैं कुछ अलग सीड्स पर वीडियोस बनाऊँ, आपकी पसंद की सीड्स के ऊपर वीडियोस बनाऊँ, तो मुझे कमेंट कर देना, मैं उन्हीं सीड्स पर वीडियोस बना दूंगा। अब बात करते हैं आज की सीड्स के बारे में। गाइस, आज वाली सीड्स भी काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। आप उन सीड्स को ट्राई करना, मुझे कमेंट करके बताना कि गाइस आपको जितनी भी मैं सीड्स आपको दिखाऊंगा, टोटल 3 सीड्स मैं आपको दिखाऊंगा, आप मुझे कमेंट करके बताना कि आपको इन तीनों सीड्स में से कौन सी सीड सबसे ज़्यादा बेस्ट लगी। सो, जिस किसी ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा, वीडियो को लाइक कर देना। एंड जो भी चैनल पे न्यू है वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना, क्योंकि सीड से रिलेटेड काफ़ी अमेजिंग अमेजिंग वीडियोस इस चैनल पे आती रहती हैं। तो चलिए गाइस, बिना टाइम वेस्ट करते हैं अपनी वीडियो को स्टार्ट। सो गाइस, जैसे आप इस वाले सीड से अपने वर्ल्ड को क्रिएट करेंगे तो आप कुछ इस जगह पर स्पॉन हो जाएंगे। एंड आपके स्पॉन पॉइंट से बिल्कुल सामने की तरफ आपको एक विलेज देखने के लिए मिल जाएगा। एंड गाइस, ये विलेज काफ़ी ज़्यादा बड़ा है एंड इस विलेज के अंदर आपको दो दो ब्लैक स्मिथ मिल जाएंगे। सो, चलते हैं अपने पहले ब्लैक स्मिथ के अंदर, देखते हैं इसके अंदर हमें क्या मिलता है। इसके अंदर आपको मिल जाएंगे ऑब्सीडियंस एंड एक आयरन की सॉर्ड। और अब अपने दूसरे ब्लैक स्मिथ के अंदर चलते हैं, देखते हैं हमें इसमें क्या मिलता है। वो भाई साहब, इसमें हमें मिलेंगे पाँच पाँच डायमंड्स एंड यहाँ पर हमें गोल्ड्स भी मिलेंगे, आयरन की सॉर्ड भी मिलेगी एंड एप्पल्स भी मिलेंगे। बस यही है इस विलेज के अंदर। एंड ये विलेज काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। एंड गाइस, अब आपको जाना है इस विलेज से सीधी डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में मैं जा रहा हूँ। आपको कोऑर्डिनेट्स का भी ध्यान रखना है, जिन कोऑर्डिनेट्स पे जा रहा हूँ उन कोऑर्डिनेट से भी आप पता लगा सकते हैं या टेलीपोर्ट हो सकते हैं। तो सामने की तरफ आपको एक रोइंग पोर्टल मिल जाएगा एंड इसके टकले पर आपको दो दो गोल्ड ब्लॉक मिल जाएंगे एंड नीचे की तरफ आपको एक चेस्ट मिल जाएगी। इस चेस्ट के अंदर आपको काफ़ी सारे गोल्डन कैरेट्स मिल जाएंगे। सो आपको वापस से विलेज में आ जाना है। विलेज के पड़ोस में कुछ इन कोऑर्डिनेट्स पर आप नीचे की तरफ में डिग करेंगे तो आप डायरेक्ट एक लाइब्रेरी में पहुंच जाएंगे एंड इस लाइब्रेरी के अंदर आपको एन्चांटेड बुक्स मिल जाएंगी। देख सकते हैं आप, इस वाली चेस्ट के अंदर आपको एक एन्चांटेड बुक मिलेगी जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल हो सकती है, वो आपको इस वाली चेस्ट के अंदर मिल जाएगी। ये भी काफ़ी ज़्यादा सही है। अब आपको विलेज से थोड़ा सा आगे जाना है गाइस, आप मेरे कोऑर्डिनेट्स को भी फॉलो कर सकते हैं। ये देख सकते हैं जहाँ पर मैंने वॉल लगा रखी है वहीं पर हमें आना है। आप इन एग्जैक्ट कोऑर्डिनेट्स का भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे आप इन कोऑर्डिनेट्स पर आएंगे आपको नीचे की तरफ डायमंड्स मिलेंगे। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको मिलने वाले हैं डायमंड्स, वो भी आठ आठ डायमंड्स आपको मिलेंगे जो कि आपकी सर्वाइवल जर्नी को काफ़ी ज़्यादा ईजी बना देंगे। अब वापस से विलेज की साइड पर चलते हैं। आप इस वाली साइड पर चलेंगे एंड इन कोऑर्डिनेट्स पर जैसे आप डिग करेंगे तो नीचे आपको मिलेगा स्ट्रॉन्ग होल्ड एंड नीचे चलते हैं तो हम सीधा स्ट्रॉन्ग होल्ड के अंदर आ चुके हैं एंड इससे बिल्कुल पीछे की साइड कुछ इस डायरेक्शन में आपको बना लेना है एक नेदर पोर्टल। अब हम आ चुके हैं नेदर पोर्टल के अंदर। तो सबसे पहले मैं एक नाइट विजन पोर्शन पी लेता हूँ एंड फिर उसके बाद मैं आपको सब कुछ दिखाता हूँ। तो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं हम स्पॉन हुए हैं डायरेक्ट नेदर फोर्ट्रेस पे एंड नेदर मेंशन पे। एंड गाइस, ये दोनों एक दूसरे से मर्ज हो रखे हैं, मतलब दोनों एक दूसरे से चिपके हुए हैं बिल्कुल।
एक साथ में आपको देखने को मिलेंगे। एंड ये नेदर फोर्ट्रेस काफ़ी ज़्यादा बड़ी है एंड ये नेदर मेंशन भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। उसी के सर के ऊपर आपको गोल्ड के ब्लॉक्स देखने के लिए मिल जाएंगे काफ़ी सारे। एंड इस पूरे नेदर मेंशन के अंदर काफ़ी ज़्यादा गोल्ड ब्लॉक्स हैं, उन सबको आप कलेक्ट कर सकते हैं। एंड गाइज ये one of the best seed आप कह सकते हो सर्वाइवल के लिए। गाइज काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाती है सर्वाइवल जर्नी। सो यही था इस सीड के अंदर। आपको सीड कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना। तो चलिए अब हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट सीड पे। सो गाइस जैसे आप इस वाली सीड से अपना वर्ल्ड क्रिएट करेंगे तो आप कुछ इस वाली जगह पर स्पॉन हो जाएंगे। आपको इस डायरेक्शन में जाना है कोऑर्डिनेट्स को फॉलो करते हुए, जिस डायरेक्शन में मैं जा रहा हूँ तो आप इस जगह पर पहुँच जाएंगे। ये है विलेज। सो गाइस ये विलेज भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा है एंड इस विलेज के अंदर भी आपको दो दो ब्लैक स्मिथ मिल जाएंगे। एक ब्लैक स्मिथ ये रहा। तो देखते हैं हमें ब्लैक स्मिथ में क्या क्या मिलने वाला है। उसमें ज़्यादा कुछ खास नहीं, आयरन की चेस्ट प्लेट एंड आयरन की सॉर्ड है, ऑब्सीडियन है थोड़े से। इधर जैसे आप इन कोऑर्डिनेट्स पर टिक करेंगे तो आप एक ज़ॉम्बी स्पॉनर पर पहुँच जाएंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं। एंड अब आप इन वाले चेस्ट में चेक करते हैं कि इनमें हमें क्या क्या मिलने वाला है। इसमें तो कुछ आयरन ही हैं एंड इस वाली चेस्ट में हमें कुछ red stones and name tag मिल जाएगा। एंड हमें इस विलेज से कुछ सामने के डायरेक्शन में जाना है। आप मेरे कोऑर्डिनेट्स को ज़रूर फॉलो करना, इन्हें फॉलो करके आप आगे बढ़ना ताकि आपको कन्फ्यूज़न ना हो। सो, उसी डायरेक्शन में थोड़ा सा आगे आने पर हम एक और विलेज में आ जाएंगे एंड ये विलेज भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा विलेज है। बस इस विलेज में एक कमी है कि इसमें एक भी ब्लैक स्मिथ नहीं है। अब आपको इस डायरेक्शन में जाना सीधा, आप मेरे कोऑर्डिनेट्स को ज़रूर फॉलो करना। आप एक रूइन पोर्टल के पास आ जाएंगे, इसके टकले पर आपको एक गोल्ड ब्लॉक मिल जाएगा। बस इसमें यही है, चेस्ट मेरे को यहाँ पर दिखी नहीं, आप ढूंढ सकते हैं। तो चलिए गाइस अब आपको बिल्कुल इसके सीधे डायरेक्शन में जाना है। आप इन कोऑर्डिनेट्स को फॉलो ज़रूर कर करते रहना, सीधा सीधा आपको जाते जाना है। कोऑर्डिनेट्स को फॉलो करते हुए आपको कुछ इधर आ जाना है। इसके नीचे आपको मिल जाएगी चेस्ट एंड यहाँ पर आपको दो दो डायमंड्स मिल जाएंगे, ट्वेल्व आयरन मिल जाएंगे एंड दो दो नेम टैग भी मिल जाएंगे। सो आपको चेस्ट से थोड़ी सी लेफ्ट साइड में सीधे ज़्यादा जाना है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा एक और विलेज एंड ये विलेज भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा विलेज होने वाला है। एंड कोऑर्डिनेट्स को फॉलो ज़रूर से करते रहना, मैं बार बार कह रहा हूँ। आपको इधर से सीधा जाना है, आपको एक और यहाँ पर रोइंग पोर्टल मिल जाएगा। एंड ये रोइंग पोर्टल बिल्कुल फटा सा है, बिल्कुल कुछ भी नहीं है इसके अंदर। एंड इसकी चेस्ट खोल देते हैं हम, इसमें चेस्ट है, शुक्र है। अब देखते हैं इसमें कुछ भी नहीं है गोल्डन एप्पल के अलावा। सो, अब हमें इस रिंग पोर्टल से थोड़ा आगे जाना है, थोड़ा सा राइट होकर एकदम हमें सीधा सीधा जाना है। तो थोड़ा सा आगे आने पर आपको एक पिलेजर टावर मिल जाएगा एंड पिलेजर टावर काफ़ी ज़्यादा बेस्ट लोकेशन पर है, क्योंकि इस पिलेजर टावर से थोड़ा सा ही आगे एक और विलेज है, तो वो विलेज भी मैं आपको दिखा देता हूँ। सो गाइस आप मेरे कोऑर्डिनेट से पता लगा सकते हैं कि कितना दूर था पिलेजर टावर से वाला विलेज। सो ज़्यादा दूर भी नहीं था एंड ज़्यादा पास भी नहीं था, मगर भाई ये विलेज भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। लेकिन इस विलेज में भी एक भी ब्लैक स्मिथ नहीं मिला। थोड़ी बहुत लूट इसमें वापस से मिल जाएगी, देख लेना आप। एंड अब चलते हैं वापस से उसी विलेज की तरफ जो हमने सबसे पहले एक्सप्लोर किया था। तो बिल्कुल यहाँ पर आपको सीधे सीधे बिल्कुल जाते जाना है, जाते जाना है। कोऑर्डिनेट्स का भी ध्यान रखते रहना, कहीं ज़्यादा ही आगे चले जाओ। सो हम वापस से पहुंच गए हैं स्टार्टिंग वाले विलेज में एंड अब हमें उसी वाले रिंग पोर्टल पर जाना है जो हमने पहले एक्सप्लोर किया था एंड यहाँ से अब हमें नेदर में चले जाना है। सो इस नेदर में आप कुछ इस जगह पर स्पॉन हो जाएंगे एंड सबसे पहले मैं एक नाइट विजन पोर्शन पी लेता हूँ एंड अब मैं आपको बताता हूँ सो गाइस आपको स्पॉन होने के बाद कुछ इस डायरेक्शन में सीधे जाते जाना है। एंड गाइस मेरे कोऑर्डिनेट्स पर आप ज़रूर से ध्यान देना, आपको ज़्यादा इधर उधर नहीं जाना, जिस डायरेक्शन में मैं जा रहा हूँ उस डायरेक्शन में ही आप जाते जाना, मेरे कोऑर्डिनेट्स भी आप फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं। सो गाइस पोर्टल से थोड़ा बहुत आगे आने पर हम पहुंच जाएंगे नेदर फोर्ट्रेस में। एंड गाइस ये फोर्ट्रेस काफ़ी ज़्यादा बड़ी फोर्ट्रेस है, यहाँ से स्टार्ट होती है एंड पता नहीं भाई कहाँ जाके ख़त्म होती है। काफ़ी ज़्यादा बड़ी फोर्ट्रेस आप देख सकते हैं। एंड इसमें काफ़ी सारे ब्लेज स्पॉनर्स भी आपको मिल जाएंगे जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होते हैं। एंड अब वापस से चलते हैं अपने नेदर पोर्टल के पास। सो अब हम आ गए अपने नेदर पोर्टल के पास वापस से। अब मैं आपको एक और डायरेक्शन पर लेकर जाने वाला हूँ। तो जैसे जैसे मैं जाता हूँ वैसे वैसे ही आपको भी फॉलो करते रहना, मेरे कोऑर्डिनेट्स पर भी आप ध्यान देना। तो आपको पोर्टल के पास से राइट साइड होकर बिल्कुल नीचे की तरफ जाना है। एंड जब लावा आ जाएगा तो वहाँ से भी आपको राइट होकर सीधे सीधे जाते जाना है। एंड कोऑर्डिनेट्स के थ्रू भी टेलीपोर्ट हो सकते हैं। एंड अब आप आ चुके हैं, देख सकते हैं यहाँ पर नेदर मेंशन में। एंड ये मेंशन काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, मैं दिखा देता हूँ आपको। भाई यहाँ पर काफ़ी सारे आपको गोल्ड ब्लॉक्स भी मिलने वाले हैं थोड़ी थोड़ी दूरी पर। एंड यहाँ पर काफ़ी सारी चेस्ट भी मिलेंगी, उनमें भी आपको अच्छी खासी लूट मिल जाएंगी। आप नीचे की तरफ देख सकते हैं, यहाँ पर एक गोल्ड आपको गोल्ड ब्लॉक मिल जाएगा। मैं आपको नीचे की तरफ सही से दिखा देता हूँ, एक ये रहा। एंड काफ़ी सारे यहाँ पर गोल्ड ब्लॉक्स हैं, आप आराम से उन्हें ढूंढ सकते हैं एंड मज़े उठा सकते हैं। चेस्ट में भी काफ़ी अच्छी लूट्स आपको मिल जाएंगी। तो बस यही था इस वाले वर्ल्ड के अंदर। सो गाइस आपको ये वाला वर्ल्ड कैसे लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना। तो चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट वर्ल्ड के पास। इस सीट से जैसे आप वर्ल्ड क्रिएट करेंगे तो आप एक विलेज में स्पॉन हो जाएंगे। एंड इस विलेज में आपको एक ब्लैक स्मिथ मिल जाएगा। इस वाले ब्लैक स्मिथ में हमें देख सकते हैं छः छः डायमंड्स मिल जाएंगे एंड आयरन की चेस्ट प्लेट मिल जाएगी, डायमंड का हॉर्स आर्मर मिल जाएगा, काफ़ी सारे ऑब्सीडियंस एंड एप्पल्स मिल जाएंगे। और इसी विलेज में आपको एक रोइंग पोर्टल मिल जाएगा एंड उसके अंदर आपको दो दो गोल्ड ब्लॉक्स मिल जाएंगे। एंड रोइंग पोर्टल के बिल्कुल साइड में कुछ इन कोऑर्डिनेट्स पर जैसे आप डिग करेंगे तो आप डायरेक्ट एक डायमंड वाली केव में पहुंच जाएंगे। तो आप सामने की तरफ देख सकते हैं यहाँ पर आपको तीन तीन डायमंड्स मिल जाएंगे, जो कि काफ़ी ज़्यादा सही है, आपकी सर्वाइवल जर्नी काफ़ी ज़्यादा बेस्ट बना देंगे। इसी विलेज में इन कोऑर्डिनेट्स पर जैसे आप डिग करेंगे तो आप डायरेक्ट पहुंच जाएंगे इन स्ट्रॉन्ग होल्ड में। अब आपको विलेज से थोड़ा सा दूर कुछ इन कोऑर्डिनेट्स पर आ जाना है, तो आप इन कोऑर्डिनेट्स पर जैसे डिग करेंगे आप डायरेक्ट एक ज़ॉम्बी स्पॉनर में पहुँच जाएंगे। एंड भाई यहाँ पर ज़ॉम्बी स्पॉनर तो मुझे कहीं पर भी देखने के लिए नहीं मिला, मगर भाई ये सिटी बहुत ज़्यादा बड़ी है। मैं एक बार आपको नाइट विजन पोर्शन पे के दिखाता हूँ। भाई आप देख सकते हैं ये सिटी मैंने पहले तो minecraft में नहीं देखी, मेरे हिसाब से न्यू अपडेट की वजह से सिटी आई है। एंड भाई इस सिटी में काफ़ी सारी चेस्ट हैं, काफ़ी सारी लूट्स आपको मिल जाएंगी। ये देख सकते हैं भाई टीवी स्क्रीन है, पता नहीं क्या है ये। एंड गाइस मेरे को कमेंट में ज़रूर से बताना कि ये वाली सिटी कौन सी है, कैसी है। एंड आप इसकी लूट देख सकते हैं इन चेस्ट में, देख सकते हैं भाई इतने सारे पोशन यहाँ पर मिल जाएंगे आपको। एंड हर चेस्ट में आपको काफ़ी सारे पोशंस मिलेंगे। तो गाइस मुझे कमेंट में ज़रूर से बताना कि ये जो सिटी है minecraft के अंडरग्राउंड, उस सिटी का नाम क्या है। तो बस यही था इस वाले सीड में। आपको ये वाली सीड कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना एंड इस सिटी का मुझे नाम भी ज़रूर से बताना। सो, यही थी हमारी minecraft की 3 बेस्ट survival seeds. मैंने आपको बिल्कुल डीपली बता दिया है कि कौन-कौन सी जगह पर क्या-क्या चीज़ें आपको मिलेंगी एंड क्या-क्या चीज़ें हैं।
तो आप जाकर एक्सप्लोर कर सकते हैं। एंड आपको आज की वाली वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना। सीड्स कैसी लगी तीनों में से कौन सी सीड सबसे ज़्यादा बेस्ट लगी ये भी मुझे कमेंट करके बताना। तो बस यही था आज की इस वाले वीडियो में। अगर आप चाहते हैं और सीड्स पर मैं वीडियो बनाऊँ तो मुझे कमेंट कर देना कि हाँ भाई और सीड्स पर वीडियो बनाओ। तो चलिए गाइस, मैं मिलता हूँ आपसे एक और नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।